हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज के वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि अगर आप भविष्य में टीचिंग प्रोफेशन में जाना चाहते हैं, शिक्षक बनना चाहते हैं, तो आपके ग्रेजुएशन में किन-किन विषयों का होना आवश्यक है। यानी अगर आप ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं तो किन विषयों को सेलेक्ट करेंगे जिससे कि आपका करेक्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बने और भविष्य में शिक्षक बनने में कोई समस्या ना आए। और अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया है और कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है शिक्षक बनने में, तब समस्या आपको आएगी और कैसे उसको पहले ही सही करा लेना है, तो आज की वीडियो में सभी के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन हम देने वाले हैं। तो आपको बता दें, भारत में देखा जाए, इंडिया में देखा जाए, पीआरटी शिक्षक होते हैं जो कि आपके प्राइमरी स्कूल में पढ़ाते हैं। इसके अलावा आपका देखा जाए टीजीटी शिक्षक, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर होते हैं जो कि हाई स्कूल शिक्षक होते हैं, हाई स्कूल में पढ़ाते हैं। और आपका देखा जाए पीजीटी शिक्षक, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, जो कि आपका देखा जाए इंटर कॉलेज में पढ़ाते हैं। ठीक है, तो प्राइमरी में शिक्षक बनना है तो आपके पास देखा जाए तो आईटीपी हो या आपके पास बीएड हो, आपके पास डीएलएड हो और साथ में आपका ग्रेजुएशन तो होना ही चाहिए। तो यहाँ पे सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन की कोई आवश्यकता नहीं है। आपका पीजीटी की बात करें तो यहाँ पे इंटर कॉलेज में आप अध्यापक बनते हैं, तो आपके पास देखा जाए तो पीजी यानी मास्टर डिग्री होना चाहिए, प्लस आपके पास देखा जाए बीएड या आईटीपी होना चाहिए। तो यहाँ पे भी कोई सब्जेक्ट की कॉम्बिनेशन की आवश्यकता नहीं है। कॉम्बिनेशन की आवश्यकता है टीजीटी में, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर जो कि हाई स्कूल शिक्षक होते हैं। तो अगर आपका ग्रेजुएशन, यहाँ पे ग्रेजुएशन की आवश्यकता होती है और प्लस आपके पास बीएड या आईटीपी कोर्स की आवश्यकता होती है। तो अगर आपने ग्रेजुएशन किया है और सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है तो आप टीजीटी शिक्षक बनने में असमर्थ हो जाएंगे। तो एक बहुत बड़ी वैकेंसी आप भविष्य में खो देंगे, अपॉर्चुनिटी आप खो देंगे। तो इसलिए पहले ही आपको जानना होगा कि हम ग्रेजुएशन में किन सब्जेक्ट का चयन करें जिससे कि हम हमारा कॉम्बिनेशन बने और हम सही से शिक्षक बन जाए, कोई समस्या भविष्य में ना आए। तो ये रहा आपका देखा जाए तो TGT subject, TG, TGT अगर लेवल का आप टीचर बनना चाहते हैं तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन और काफ़ी रिसर्च के बाद हमने आपके लिए तैयार किया है, जिससे कि हमें आपको समझाना भी आसान रहे और आपको समझना भी आसान पड़े। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टीजीटी यानी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक, और इस स्तर के शिक्षक बनने के लिए आपको किस विषयों में कॉम्बिनेशन की आवश्यकता है, यानी किस विषय के शिक्षक बनने के लिए कॉम्बिनेशन की आवश्यकता है और किस विषय के लिए कॉम्बिनेशन की कोई आवश्यकता नहीं है। तो देखिए, आपके पास टीजीटी स्तर के शिक्षक बनने के लिए ग्रेजुएशन होना चाहिए, आपके पास बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो या बीटेक हो, ठीक है, और प्लस आपके पास बीएड और आईटीईपी, इसमें से कोई आपके पास होना चाहिए, बीएड हो या आईटीईपी हो। अब बात किया जाएगा कि किस विषय के शिक्षक बनने के लिए आपके पास देखा जाए तो ग्रेजुएशन में कॉम्बिनेशन की आवश्यकता नहीं होती है, यानी वो स्वतंत्र विषय हैं, उनके लिए कोई आवश्यकता नहीं होती है किसी सहयोगी विषय का। जैसे अगर इंग्लिश सब्जेक्ट से आपको टीचर बनना है तो आपके लिए कोई कॉम्बिनेशन की आवश्यकता नहीं है ग्रेजुएशन में, ठीक है। आपके पास इंग्लिश सब्जेक्ट्स में ग्रेजुएशन आपने किया है और प्लस आपने I T P B Ed किया है तो आप टीजीटी के लिए अप्लाई करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। संस्कृत शिक्षक बनना है तो भी कोई समस्या नहीं है। आपके मैथ शिक्षक बनना है तो भी कोई समस्या नहीं है, आपका बीएससी मैथ से है, अप्लाई कर लेंगे। कॉमर्स से बनना है तो भी कोई समस्या नहीं है। होम साइंस से बनना है तो भी कोई समस्या नहीं है, आपका ग्रेजुएशन में होम साइंस रहा हो, अप्लाई आप कर सकते हैं। उर्दू शिक्षक बनना है तो भी कोई समस्या नहीं है। एग्रीकल्चर समस्या में भी नहीं आता है, एग्रीकल्चर का भी कोई कॉम्बिनेशन की आवश्यकता नहीं है। आपने बीएससी एजी में किया है, एग्रीकल्चर में किया है, अप्लाई आप कर सकते हैं कृषि विज्ञान विषय से। इसके अलावा आपका फिजिकल एजुकेशन, शारीरिक शिक्षा से आपको अगर शिक्षक बनना है तो आपके पास ग्रेजुएशन में कॉम्बिनेशन की आवश्यकता नहीं है। आपका बीपीएड या बीपीएससी देखा जाए अगर आपने डिग्री ली है तो इससे आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर कि किस सब्जेक्ट्स में अगर आपको शिक्षक बनना है तो कॉम्बिनेशन की आवश्यकता होगी ग्रेजुएशन में। तो यहाँ पे आता है सबसे पहले देखा जाए तो हिंदी। अगर हिंदी सब्जेक्ट से आपको शिक्षक बनना है तो आपको कंडीशन होगा कि हिंदी के साथ संस्कृत आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए या आपका इंटरमीडिएट में संस्कृत होना चाहिए, ठीक है, तब जाके आप अप्लाई करेंगे। आपका साइंस से अगर आपको अध्यापक बनना है तो आपके आपके देखा जाए ग्रेजुएशन में फिजिक्स प्लस केमिस्ट्री आपका होना चाहिए, तभी जाके आप साइंस में शिक्षक बन सकते हैं। आप बायोलॉजी सब्जेक्ट से शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपका बॉटनी प्लस जूलॉजी ये दोनों कॉम्बिनेशन होना चाहिए, ठीक है, तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ आप एग्रीकल्चर की कोई आवश्यकता नहीं है कॉम्बिनेशन की। अगर बात करेंगे आर्ट शिक्षक बनना है तो आपका ग्रेजुएशन में कॉम्बिनेशन की तो जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ कॉम्बिनेशन की आवश्यकता है इंटर में। इंटर में आपका देखा जाए तो टेक्निकल आर्ट यानी प्राविधिक कला सब्जेक्ट आपने अगर लिया था तो आपका ग्रेजुएशन में कॉम्बिनेशन की आवश्यकता नहीं है। टेक्निकल आर्ट के साथ आपने देखा जाए आईटीईपी या बीएड किया है तो आप टीजीटी के लिए अप्लाई करेंगे। अब बात किया जाएगा यहाँ पे कि अगर आपको कंप्यूटर शिक्षक बनना है तो भी देखा जाए कोई समस्या नहीं है। आपका कंप्यूटर शिक्षक अगर बनना है तो बीटेक आपने अगर किया है सीएस से, अगर आपने किया है बीएससी सीएस से कंप्यूटर साइंस से, और प्लस आपके पास देखा जाए तो शिक्षक प्रशिक्षण की जो आपने डिग्री ली है तो उसके साथ आप टीजीटी में अप्लाई कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं आने वाली है। अब बात किया जाएगा सबसे इंपॉर्टेंट कि आपको अगर एसएसटी शिक्षक बनना है, ठीक है, यानी सोशल स्टडीज से शिक्षक बनना है, क्योंकि इसकी भर्ती बढ़ी आती है, ज़्यादा इसमें संख्या होती है शिक्षकों की, क्योंकि इसमें बहुत सारे सब देखा जाए सब्जेक्ट इसी के अंदर इंक्लूड होते हैं। तो एसएसटी का शिक्षक अगर आपको बनना है तो आपके विषय होना चाहिए ग्रेजुएशन में कम से कम इन एक दो तीन चार जो चार हैं ये सब्जेक्ट, इसमें से कोई भी दो आपके ग्रेजुएशन में होना चाहिए, और प्लस आपका देखा जाए ट्रेनिंग कोर्स बीएड या आईटीपी होना चाहिए, तब जाके आप अप्लाई कर सकते हैं देखा जाए एसएसटी से। तो अगर आपने हिस्ट्री और ज्योग्राफी से अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या आपका ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स से आपने अप्लाई ग्रेजुएशन आपने किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी आपके ग्रेजुएशन में इन चारों में से कोई दो आपका सब्जेक्ट रहा हो तभी जाके आप एसएसटी से अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब बात करेंगे कि इन चारों सब्जेक्ट्स में देखा जाए आपका कोई एक रहा हो, ठीक है, आपने ग्रेजुएशन एक से कंप्लीट कर लिया है, जैसे कि आपने हिस्ट्री से ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, साथ में आपका देखा जाए तो हिस्ट्री के साथ आपका रहा हो, हिस्ट्री के साथ आपका रहा हो एजुकेशन, मान के चलिए एजुकेशन, हिस्ट्री के साथ एजुकेशन से आपने कंप्लीट कर लिया। ठीक है, अब आपका कॉम्बिनेशन ही नहीं बन रहा है क्योंकि हिस्ट्री के साथ आपका ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स कोई, कोई होना चाहिए, तो आप एक सब्जेक्ट से कॉम्बिनेशन बनाने के लिए ग्रेजुएशन कर सकते हैं। अगर एक सब्जेक्ट से आप ग्रेजुएशन करेंगे तो आपका कॉम्बिनेशन बन जाएगा, कोई समस्या नहीं होने वाली है। इसके अलावा एग्जाम्पल अगर हम दें कि आपने हिस्ट्री लिया ग्रेजुएशन में, सोशियोलॉजी लिया और एजुकेशन लिया, अब आपका कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है क्योंकि एजुकेशन और सोशियोलॉजी से कोई भी स्वतंत्र यहाँ पे सब्जेक्ट से शिक्षक बनने की टीजीटी में व्यवस्था नहीं है। तो यहाँ पे आपका हिस्ट्री एक सब्जेक्ट रहा है ग्रेजुएशन में, तो आप हिस्ट्री के साथ देखा जाए ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स में से कोई एक सब्जेक्ट से आप देखा जाए फिर से ग्रेजुएशन कर लीजिए, फिर से आप बीए कर लीजिए और एक सब्जेक्ट से आपका बीए कंप्लीट हो जाएगा, आपका कॉम्बिनेशन बन जाएगा और आप देखा जाए भविष्य में टीजीटी के लिए अप्लीकेबल हो जाएंगे। ठीक है, तो आज के वीडियो से आशा करते हैं आप लोगों के पास पूरा पूरा इन्फॉर्मेशन पहुंच गया होगा कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या है, किस सब्जेक्ट की किस सब्जेक्ट के साथ कॉम्बिनेशन बनाना है जिससे कि आपको टीजीटी शिक्षक बनने में कोई समस्या ना हो। ओके, तो अगर आपको किसी और विषय के बारे में जानकारी लेनी हो, कॉम्बिनेशन के बारे में और जानकारी लेनी हो तो आप कमेंट करिएगा, आपके कमेंट पे कोशिश करेंगे जल्द से जल्द रिप्लाई देने का। और ये पूरा का पूरा जो आपके रिसर्च करने के बाद हमने यहाँ पे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपके लिए कलेक्ट करके यहाँ पे लाया, उसका पीडीएफ भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप सिर्फ उसको डाउनलोड कर लीजिए, अपने पास भी रखिए, दूसरे के पास भी बढ़ाइए, क्योंकि अगर किसी को भविष्य में बनना है शिक्षक और गलतियाँ हो जाएँ छोटी सी तो उसके लिए बड़ी परेशानी हो जाती है शिक्षक बनने में। तो आज के वीडियो में इतना ही, इससे जुड़ा कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना है कमेंट करिए, और जब तक नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं, thanks for watching educational channel. आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।